Hello students, welcome to your YouTube channel let's do it. तो स्टूडेंट्स, जैसे कि आपको पता ही है कि हमने ये HPSSC की एक सीरीज शुरू की है जिसमें कि हम HPSSC के जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर होंगे उन्हें यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। तो आज हम पेपर डिस्कस कर रहे हैं clerk का, जिसका postcode है 484 और ये एग्जाम हेल्ड हुआ था 10 मई 2017 को। हमने जो है इस पेपर के तीन पार्ट डिस्कस कर लिए हैं, जिसमें हमने reasoning, science, economics, polity, history और ज्योग्राफी सेक्शन को डिस्कस किया है। ज्योग्राफी सेक्शन के जो कुछ क्वेश्चन बच गए हैं उन्हें हम आज की वीडियो में कवर करेंगे और इसमें हम करंट अफेयर, इंग्लिश और Hindi सेक्शन को देखेंगे और साथ में हिमाचल प्रदेश के सेक्शन को भी हम इसमें कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 141 के साथ। हमारा क्वेश्चन है, किसके तट पर मन्नार की खाड़ी स्थित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, तमिलनाडु के तट पर जो है मन्नार की खाड़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएसटी और जीएमटी के बीच कितना अंतर है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पाँच घंटे तीस मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन है 143, एक सौ तैंतालीस, नीलगिरी का सर्वोच्च शिखर है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, डोडा बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 144, भारतीय मरुस्थल की एक महत्वपूर्ण नदी है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लूनी नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 145, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए सुप्रसिद्ध है? तो 145 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गैंडा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 146, केरल की साइलेंट वैली यहाँ पर दी गई है आपके पास ऑप्शन, इनमें से आपको बताना है कि केरल की साइलेंट वैली जो है वो किसके लिए प्रसिद्ध है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केरल की साइलेंट वैली में पौधों और प्राणियों की दुर्लभ प्रजातियां समाविष्ट हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीली क्रांति सॉरी पित्त क्रांति किसके उत्पादन से संबंधित है? पित्त क्रांति जिसे हम येलो रिवैल्यूएशन भी कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तिलहन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है 148, उच्च ग्रेड और सर्वोत्तम गुणवत्ता वाला कोयला है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, anthracite. Next question है एक सौ उनचास, डीजल लोकोमोटिव कहाँ उत्पादित होते हैं? तो इसका राइट आंसर है option number A, Varanasi. Next question है 150, प्रतिस्थापन स्तर टीएफआर जिसे पूर्ण उर्वरता दर भी कहते हैं इसके समतुल्य है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 1.2.1। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है 151, शगुन क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एक समर्पित वेब पोर्टल। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ बावन, निम्नलिखित में कौन दिल्ली के अट्ठासठवें गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि थे? तो एक सौ बावन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अबू धाबी का अभिषिक्त राजकुमार। ये जो क्वेश्चन है यहाँ से हमारा करंट अफेयर सेक्शन शुरू होता है। तो ये 2017 में जो एग्ज़ाम हुआ था उसका करंट अफेयर सेक्शन है, तो इसे हम यहाँ पर ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। जो कुछ लग रहा है importantquestion है उन्हें ही हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। जैसे कि हमारा 153 नंबर का क्वेश्चन है, भीम क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, एक मोबाइल गेम। सॉरी, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक भुगतान ऐप, यानी कि यह एक जो है भीम एक पेमेंट ऐप है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस स्थान पर पांचवीं अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध निर्वाचिका सभा आयोजित हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Varanasi Sarnath. Next question है, निम्नलिखित में से किसको विश्व का सांगरी ला कहा गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक सबसे लंबी बुलेट ट्रेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ छप्पन, हाल ही में निम्नलिखित में से किस देश ने अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय से सदस्यता वापस ली है? तो एक सौ छप्पन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत सी ई आर एन का सह सदस्य बना? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 2017। स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो करंट अफेयर का सेक्शन है उसे मैं इसीलिए यहाँ पर डिस्कस कर रही हूँ ताकि आपको आने वाले जिस भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं उसमें आपको इतना आइडिया हो जाएगा कि करंट अफेयर के जो क्वेश्चन होते हैं वो किस तरह के पूछे जाते हैं, उनका लेवल किस तरह का होता है। इन क्वेश्चन को देख करके आप उतना आइडिया लगा सकते हो और आप फिर उसी तरह से एग्जाम की प्रिपरेशन करिए। और चल चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 158, हाल ही में विश्व की सबसे लंबी क्वांटम संचार लाइन किसने आरंभ की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 158 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन 159, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पद्म भूषण। हाल ही में जनवरी 2017 में शरद पवार को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है 168, निम्नलिखित में से किस फिल्म ने बासठवें फिल्म फेयर फेयर अवार्ड समारोह 2017 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता? तो इसका राइट आंसर है option number A, Dangal. Next question है 168, किसने शरीर विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2016 जीता? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है Yoshinori Ohsumi. Next question एक सौ बासठ, किसने मिस वर्ल्ड 2016 का खिताब जीता? तो इसका राइट आंसर है option number A, Stephanie Del Valle. Next question है एक सौ तिरसठ, टी ट्वेंटी महिला विश्व कप 2016 किसने जीता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, West Indies. Next question है एक सिक्स मिशन पुस्तक किसने लिखी थी? तो इसका राइट आंसर है option number D, Chris Gayle. Chris Gayle जो हैं उन्होंने सिक्स मिशन बुक लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ पैंसठ, निम्नलिखित में से आरबीआई का गवर्नर है। तो एक सौ पैंसठ का राइट आंसर है option number A, Urjit Patel. और अगर बात करें वर्तमान समय की तो आरबीआई के गवर्नर है सॉरी शक्तिकांत दास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दलीप सिंह राणा हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित है? यहाँ से होता है हमारा हिमाचल सेक्शन शुरू। तो एक सौ छियासठ का राइट आंसर हो जाएगा option number D, Sirmaur. Dalip Singh Rana जो हैं वो सिरमौर से संबंध रखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस वर्ष में हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। तो एक सौ सतासठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका option number A, D, sorry D इसका राइट आंसर है एक सौ उन्नीस सौ सत्तर। जो हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय की स्थापना थी वो हुई थी 1970 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश की साक्षरता दर है। तो इसका राइट आंसर है option number A, 82.8 percent. Next question है, हिमाचल प्रदेश से कितने राज्यों की सीमा जुड़ी हुई है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन हिमाचल प्रदेश के जिले की सीमा सर्वाधिक जिलों से जुड़ी हुई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Mandi. Mandi जो जिला है उसकी सीमा सर्वाधिक जिलों से जुड़ी हुई है हिमाचल प्रदेश के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक बार हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके हैं? तो इसका राइट आंसर है option number D. Option number D इसका राइट आंसर है वीरभद्र सिंह जो है ये सर्वाधिक बार हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिसु मेला मनाया जाता है। तो आपको बताना है कि जो सिसु मेला है वो किसके द्वारा अपनाया मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है बी, बौद्धों द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सान और शान और शाबू लोक नृत्य किसे समर्पित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भगवान बुद्ध। भगवान बुद्ध जो हैं उन्हें शान और साबू नृत्य समर्पित हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में बिल कालेश्वर मंदिर स्थित है? तो इसका राइट आंसर है option number A, Hamirpur. Next question है, निम्नलिखित में से हिमाचल प्रदेश का कौन सा जिला सौर नगर बनने के लिए प्रस्तावित है? तो इसका राइट आंसर है option number option number C, A और बी दोनों, यानी कि हमीरपुर और शिमला जो है दोनों हिमाचल प्रदेश के सौर नगर बनने के लिए प्रस्तावित हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से हिमाचल प्रदेश का कौन सा स्थल ऑटोमोबाइल कंपनियों के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अंब औद्योगिक क्षेत्र।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी घाटी देव घाटी से प्रसिद्ध है? यानी कि जिसे ऐसी कौन सी घाटी है जिसे देव घाटी के नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कुल्लू। जो कुल्लू घाटी है उसे देव घाटी के नाम से भी जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वन सेवेंटी एट, महाभारत के अनुसार 1400 बीसी के दौरान किसने कटोच राजतंत्र की स्थापना की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सुशर्मा चंद, जो था उसने 1400 बीसी के दौरान कटोच राजतंत्र की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 179, निम्नलिखित में से किस राजपूत शासक ने कहलूरिया वंश की उत्पत्ति का प्रमाण दिया था? तो इसका राइट आंसर है option number C Harihar Chand. Harihar Chand जो है राजपूत शासक था और इसने कहलूरिया वंश की उत्पत्ति का प्रमाण दिया था। हमारा अगला क्वेश्चन है 25 जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश भारतीय संघ के डैश राज्य के रूप में अस्तित्व में आया था। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी अठारहवें राज्य के रूप में। तो अब हमारा शुरू होता है यहाँ से इंग्लिश सेक्शन, तो हम इसे भी डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको बताया गया है कि यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक दिए गए हैं जो हमें करेक्ट करने हैं। तो हमारा 181 क्वेश्चन है एट लास्ट, तो at last he yielded dash temptation. तो इसका राइट आंसर है option number A two. Next का 182 का, यहाँ पर मैं आपको सिर्फ इसके राइट आंसर ही बताऊंगी। तो 182 का राइट आंसर हो जाएगा option number C at. All of them were surprised his rudeness. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है he hoped to finish the work dash what he could not. तो इसका राइट आंसर है option number B last week. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है any help that you can give me will be dash. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी अप्रिसिएटेड। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 185, the messenger dash hardly read to write, read और राइट। तो 185 का राइट आंसर हो जाएगा option number A can. The messenger can hardly read और राइट। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पर तो इसमें आपसे पूछा गया है कि जिस भी सेंटेंस में एरर है वहाँ पर आपको वो उसका राइट आंसर बताना है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि every sentence given below in divided into three section marked A B C. Read the sentence carefully and mark the section that contain an error. If there is no error in the sentence, mark D. So हमारा 186 क्वेश्चन है I do not, I do not see a fun. Option A जो है इसका राइट आंसर है। 187 जो है इसका राइट आंसर है बी। बी में जो है इसमें नेक्स्ट है 188 तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है 189 तो 189 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 189 का option number B, look down. Next है वन वन नाइन्टी तो इसका राइट आंसर है option number B, an autobiography. Next है, यहाँ से स्टार्ट होता है हमारा Hindi सेक्शन। तो अब हम Hindi सेक्शन को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो हमारा यहाँ पर पूछा गया है शुद्ध शब्द है, तो इनमें से आपको बताना है कि इनमें से शुद्ध शब्द कौन सा है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कंठ। नेक्स्ट है व्याख्या का संधि विच्छेद है, तो आपको बताना है कि व्याख्या का संधि विच्छेद कौन सा है। तो ऑप्शन सी, वी जमा आख्या। नेक्स्ट है भाई का तत्सम है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, भ्रातृ। नेक्स्ट है धनवती का पुल्लिंग है, तो 194 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, धनवान। धनवती का पुल्लिंग है धनवान। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर से स्टार्ट होता है, प्रेम का बहुवचन है। प्रेम का बहुवचन है यानी कि 195 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, प्रेम। नेक्स्ट है 196, भाई बहन में कौन सा समास है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, द्वंद्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है 197, सेवक शब्द की भाववाचक संज्ञा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सेवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अभिव्यक्ति का पर्यायवाची है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, प्रकटन। नेक्स्ट है वन एक सौ निन्यानवे, अवकाश का विलोम है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अनवकाश। नेक्स्ट है हमारा लास्ट क्वेश्चन, जिस वस्तु को पाने की इच्छा की जाए के लिए एक शब्द है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अभिष्ट। तो स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा clerk का पेपर है वो उसका सेक्शन ये पूरा यहीं पर ख़त्म होता है। अब हम मिलेंगे किसी और पेपर के साथ, उसे हम पूरे डिस्कस करेंगे। और स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा वीडियो को। और अगर आपको चैनल अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। Thank you so much.